मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारी यहां कहा जाता है, सत्यम किम प्रमाणम, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, यानि सत्य को प्रमाण की आवश्यक्ता नहीं होती, जो प्रत्यक्षे हैं, उसे भी प्रमाण की आवश्यक्ता नहीं होती, लेकिन बाद जब आधुनिक मेरिकल साइंस की हो तो उसमें सबसे महत्वपण होता है प्रमार, एविडेंस सद्यों से भारतिये जिवन का हिस्सा रहे योग और आयरुवेज जैसे हमारे सांस्त्रों के सामने एविडेंस बेश रीसर्च की कमी हमेशा हमेशा एक चुनवती रही है परणाम दिखते हैं लेकिन प्रमा नहीं होते हैं लेकिन मुझे खुशी है कि एविडेंस बेश मेडिसिन के यूग में अब योग और आयरुवेज आधुनिक यूग की जांच और कसोटियों पर भी खरे उतर रहे हैं आप सभी ने मुंबई के टाटा मेमोरियल सेंटर के बारे में जरूर सुना होगा इस संस्तान ने रिसर्च, इनोवेशन और कैंसर केर में बहुत नाम कमाया है इस सेंटर द्वारा की गई एक इंटेंसिव रिसर्च में सामने आया है कि ब्रेस कैंसर के मरीजों के लिए योग बहुत जादा असरकारी है टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपनी रिसर्च के नतीजों को अमेरिका में हुई बहुत ही प्रतिष्टित बेस कैंसर कांफरंस में प्रस्तुत किया है इन नतीजों ने दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट का ध्यान अपनी तर्व खीचा है क्योंकि टाटा मेमोरियल सेंटर ने एविडन्स के साथ बताया है कि कैसे मरीजों को योग से लाव हुआ है इस सेंटर की रिसर्च के मुताबिक योग के नियमित अभ्यास से ब्रेस कैंसर के मरीजों की बिमारी के फिर से उभरने और मृत्यू के खत्रे में 15 प्रतीशत तक की कमी आई है भारतिय पार्मपारिक चिकित्सा में यह पहला उदारण है जिसे पस्चिमी तौर तरीकों वाले कड़े मानकों पर परखा गया है साथी यह पहली स्टड़ी है जिसमें ब्रेस कैंसर से प्रभावीत महिलाओं में योग से क्वालिटी अप लाइफ के बहतर होने का पता चला है इसके लॉंग टम बेनिफिट्स भी सामने आये हैं टाटा मेमोरियल सेंटर ने अपने स्टड़ी के नतीजों को परिस में हुए यूरोपियन सोसाइटी अब मेडिकल अंकलोजी में उस सम्मिलन में प्रस्तित किया है साथियों आज के यूग में भारतिय चिकत्सा पद्धतियां जितनी जादा एविडेंस बेज होगी उतनी ही पूरे विश्व में उनकी स्विकारिता बढ़ेगी इसी सोच के साथ दिल्ली के एम्स में भी एक प्रयास किया जा रहा है यहां हमारी पारंपारिक चिकत्सा पद्धतियों को वेलेडेज करने के लिए 6 साल पहले सेंटर फर इंट्रिगेटिव मेडिसीन और रिसर्च की स्थापना की गई इसमें लेटेस्ट मोडन टेक्निक्स और रिसर्च मेथर्स का उप्योग किया जाता है यह सेंटर पहले ही प्रतिष्ठीत अंतराष्ट्य जर्नल्स में 20 पेपर प्रकासित कर चुका है अमेरिकन कॉलेज अब काडियोलोजी के जर्नल में प्रकासित एक प्रेपर में सिंगपी से पीडित मरीजों को योग से होने वाले लाप के बारे में बताया गया है इसी प्रकार नियूरोलोजी जर्नल के पेपर में माइगरेन में योग के फाइदों के बारे में बताया गया है इनके अलावा कई और बिमारियों में भी योग के बेनिफिट्स को लेकर स्टडी की जा रही है जैसे हार्ड डिसीज, डिप्रेशन, स्लीप डिसॉर्डर्स और प्रेगनेंसी के दोरान महिलाओं को होने वाली समझ जाए साथियों कुछ दिन पहले ही मैं वर्ल्ड अईरुवेट कॉंग्रेस के लिए गोवा में था इसमें 40 से जादा देशों के डेलिगेट सामीर हुए और यहां 550 से अधिक साइन्टिफिक पेपर्स प्रेजन्ट किये गए भारत सहीत दुनिया भर की करीब 215 कंपनियों ने यहां एक्जिबिशन में अपने प्रोड़क्स को डिस्पले किया चार दिनों तक चले इस एक्षपो में एक लाग से भी अतिक लोगों ने आईरुवेट से जुड़े अपने एक्षप्रियंस को एंजोई किया आईरुवेट कॉंग्रेस में भी मैंने दुनिया भर से जूटे आईरुवेट एक्षपर्स के सामने एविडेंस बेज रिसर्च का आगरत दोहराया जिस तरह कोरोना वैश्विक महामारी के समय में योग और आईरुवेट की शक्ति को हम सभी देख रहे हैं उसमें इन से जुड़ी एविडेंस बेज रिसर्च बहुती महत्वपुन साबित होगी मेरा आप से भी आगरह है कि योग और आईरुवेट और हमारी पारमपारिक चिकित सा पर्द्रतियों से जुड़े हुए ऐसे प्रयासों के बारे में अगर आपके पास कोई जानकारी हो तो उन्हें सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें